Hello everyone, good evening. स्वागत है आप सभी लोगों का doubtnut के लाइव पर। क्या हाल चाल है, फटाफट से बताओ, ठीक है? पढ़ाई कर रहे हो या नहीं, जो कि मैडम हमेशा पूछती हैं। अरे यार 5 लेक्चर हो चुके हैं इसके गिफ्ट ऑफ चप्पल के, फिर भी मैम पूछती रहती है पढ़ाई हो रही है या नहीं। अभी तो मैम अभी तक तो टिप्स पे रट चुका है सब कुछ। जितनी बारी आपने रिपीट कराया है ना, उतनी बारी तो हमारे कंसेप्ट्स ना उससे ज़्यादा क्लियर हो चुके हैं, ठीक है? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मेरा नाम है निधि अरोरा। जो लोग मेरी doubtnut के लाइव पर पहली बार आए हैं, सबका स्वागत है यार। अब देखो, हम जो है ना, अगर आप पहली बार आए हो तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि मैडम जी की ना एक ख़राब आदत है, थोड़ी सी इनकी बेकार आदत है कि मैम ना शुरू से सारा रिपीट करवाती हैं, ताकि जो लोग हमारे साथ नए नए जुड़ रहे हैं उनको भी आइडिया लग जाए, अच्छा भाई हाँ ये हो रहा है, अच्छा भाई ये चल रहा था इस क्लास में, अभी तक ये हो गया है और इसके आगे हमने ये पढ़ना है। ऐसे ऐसे मैम जो है अपनी आदतों से बोर करती हैं हमें, वही बार बार रिपीट कराती हैं। तो बच्चों, इससे क्या आपके जो कंसेप्ट्स हैं, क्या आपके जो थॉट्स हैं और ज़्यादा क्लियर नहीं हो जाते हैं? क्योंकि पता है मेरा मानना क्या है, आपको ना एक लेक्चर में सब कुछ वर्ड टू वर्ड दिल से याद नहीं हो सकता है, तो आपको 2-3 बार जो है ना दिमाग में घुसाना पड़ेगा, और वो घुसाने का काम है मैम का, ठीक है? दिमाग में जो है सेट करवाने का काम है मैडम जी का, ठीक है? तो हम जो है ना बात कर रहे थे गिफ्ट ऑफ चप्पल्स की। अरे बिल्कुल कर रहे थे, 5th लेक्चर है ये जो चैप्टर है। अरे मैम इतना घमासान, इतना बड़ा चैप्टर है, ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है, क्या दिक्कत है इसमें बताना ज़रा। भैया थोड़ा सा चैप्टर बड़ा है और मैडम जी जो है वो आराम आराम से भी तो पढ़ाती हैं, ताकि हर एक बच्चे को क्लास में समझ में आ जाए। ये तो मैम की आदत है, इसीलिए जो है थोड़ा सा लंबा जा रहा है ये चैप्टर। पर आज अगर आपने मेरा साथ दिया, अगर आपने जो है मेरी स्पीड से मैच कर लिया, मेरी स्पीड को पकड़ लिया, तो जो है भगवान जी के दया से हम ये जो चैप्टर है संपूर्ण तरीके से समाप्त कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। तो बोलो तैयार हो कि नहीं, बोलो अच्छे से पढ़ोगे कि नहीं, बोलो अच्छे से साथ साथ समझोगे कि नहीं, और ये बता दो मुझे और कि भाई बार बार रिपीट करवाओगे या फिर नहीं करवाओगे तो भी ठीक है भैया, थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, देर आए दुरुस्त आए, पर अच्छे से याद सबको हो जाना चाहिए, ठीक है। शुरू करें क्या हम अपने जो है गिफ्ट ऑफ चप्पल्स की हम बात कर रहे थे, तो थोड़ा सा रिवीजन मैम करवा देती हैं, ठीक है। थोड़ा सा जब मैम रिवीजन करवाएंगी, थोड़ा सा जब मैम रिवीजन करवाएंगी तो क्या होगा ना, इसमें हम जो है देख लेते हैं, एक मृदु होती है हमारी, बनारस की लड़की है क्या ये, हैं? नहीं जी बनारस की नहीं है, ये तो मद्रास की लड़की है जिसको आप चेन्नई कहते हैं। अपने कज़न से मिलने के लिए जाती है। कज़न्स का नाम बताओ मेरे साथ में, रवि, मीना, लल्ली, ठीक है। पार्ट वन की कहानी थी ये तो। कज़न्स जो हैं ये दोनों मिलके दिखाते हैं किटन्स को, किटन्स के बारे में कहानियाँ सुनाते हैं, हिस्ट्री सुनाते हैं, अपनी जो है आइडियोलॉजीज़ मतलब अपने जो है ख्वाब, इमेजिनेशन, थॉट सब शेयर कर डालते हैं इस प्यारी सी फूल सी बच्ची के साथ, ठीक है। उसके जो है सर के ऊपर से जा रहा है सब कुछ, फिर भी बता देते हैं उसको। अब जो लल्ली है इनकी कहानी में ये आता है कि भाई ये जो है वायलिन की शौकीन है, वायलिन प्ले करती हैं, ये अपने मास्टर जी से सीख रही हैं, ख़राब प्ले करती हैं बट जो है इनको शौक़ बड़ा है, ठीक है। इनके मास्टर जी अपने म्यूज़िक मास्टर जी से ये वायलिन सीखती हैं। म्यूज़िक मास्टर जी जो हैं वो तो बड़ा अच्छा प्ले करते हैं, लेकिन लल्ली जी में बात नहीं है अभी वो। अब फिर क्या होता है, जितने में ये सब लोग देख रहे होते हैं इनके जो कारनामे, वायलिन जो प्ले कर रहे हैं, उसके बाद उसी दौरान कौन आ जाता है पिक्चर में, एक बेगर आ जाता है, भिखारी। भिखारी आ जाता है, आराम से कंफर्टेबल होके वो घर में पड़ जाता है, आके घर के आंगन में बैकयार्ड में आके सो जाता है। अब जो है उनकी पाती बोलती हैं भैया इनको भगा दो, रवि को बोलती हैं उसको बोलो हमारे पास देने के लिए कुछ नहीं है, एक हफ्ते से चक्कर लगाई जा रहा है लगाई जा रहा है, भैया आप वापस जाओ, ठीक है, ऐसे वो कह देता है जाके। रवि जाके बोलता है बेगर जो है उसको त, उसकी ना बड़ी दुर्दशा है, उसकी जो हालत है थोड़ी खस्ता है, क्योंकि ना इतनी धूप में उसके जो पैर हैं वो जल चुके हैं, अब वो परेशान, ठीक है, थका हारा भिखारी, वो बोलता है यार मुझे कुछ मत दो, कृपा करके इस घर की महिलाएँ कितनी दयालु हैं, कितनी अच्छी है, कृपा करके बस मुझे यहाँ थोड़ी देर आराम चैन की नींद ले लेने दो, सो जाने दो, धूप ख़त्म होते ही मैं चला जाऊंगा। अब ये देख कर ना इन बच्चों को बड़ी दया आ जाती है, इस पे बड़ी सारी दया आ जाती है कि बेचारा ये जो है धूप की हालत देखते हैं, भाई कितनी गर्म तेज़ धूप है, अब जो है पैर में छाले पड़ जाएंगे इसको। मृदु को आइडिया आता है कि भाई क्या हमारे घर पे कोई चप्पल रखी हुई है क्या, हमारे यानी कि इनके घर पे। तो रवि से पूछती है, रवि बोलता है मैं तो नहीं जानता, हम जानता हूँ और हम में से किसी का साइज़ फिट ही नहीं आएगा इसको भिखारी को, तो फिर अब हम क्या करें। वो जो है सब मिलके बच्चे ऐसे ऐसे ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रहे हैं, यानी कि मिलके सोच रहे हैं, दिमाग लगा रहे हैं। तभी ना मृदु जब याद है उनके घर में एंटर करती है मृदु, तो वो ना अपनी चप्पल बाहर उतारते समय एक और चप्पल साथ में नोटिस करती है जो बहुत पुरानी डस्टी चप्पल होती है, जिस पे टोज़ और फिंगर्स के गड्ढे भी छपे हुए होते हैं, ऐसी टाइप की वो चप्पल होती है, उस पे नज़र पड़ जाती है और वो जो चप्पल है वो उठा के दे देते हैं, ठीक है, इस बेगर को दे देते हैं। और वो जो बेगर है ना फटाफट, मतलब उसने देर नहीं लगाई, फटाफट चप्पल लेते ही वो जाता है भाग, ठीक है, भाग जाता है, फरार हो जाता है। फिर पिक्चर में कौन आती है, रुकुमनी आती है। अब देखते हैं पिक्चर में क्या होता है भाई।
उनके म्यूज़िक मास्टर आते हैं। हाँ, फिर ना क्या होता है, म्यूज़िक मास्टर निकल के आते हैं, म्यूज़िक मास्टर निकल के आते हैं, वो ढूंढ रहे होते हैं अपनी चप्पल को, बोलते हैं यार मेरी ना चप्पल नहीं मिल रही है, पता नहीं कहाँ गई है, इतने मैंने तो यहीं उतारी थी, मैंने जो अपनी सेविंग से ली थी, बड़ी महंगी चप्पल थी, वो मिल नहीं रही है। अब वो बच्चे जो हैं हैरान, भाई ये क्या हो गया है, मतलब हो क्या गया है कहानी में। अब देखते हैं इसके आगे क्या होता है। भैया मैं तो बड़ी एक्साइटेड हूँ, किस किस को पिटाई पड़ती है, किस किस को मार पड़ती है, ये देखेंगे अभी हम, ठीक है। यहाँ तक की कहानी क्या आप सारे बच्चों को क्लियर है? बताओ मुझे अगर है तो, नहीं है तो भी बताओ, ठीक है। अगर क्लियर है तो बता दो यार, बता दो, और रिपीट कर देंगे, नहीं है तो। चलो बहुत बढ़िया। अरे हमारे जो बच्चे हैं ना क्लास में, मैडम जी आपको पता ही नहीं है, बहुत स्मार्ट है, बहुत तेज़ है, हमें जो है सफाया कर दिया है हमने यहाँ तक की कहानी का। Part 2 जो है अगर आप साथ दोगे तो ख़त्म होने के लिए जा रहा है फटाफट से। तो मैं आपको बता देती हूँ, हमने जो है यहाँ तक स्टोरी पढ़ी थी लास्ट, ठीक है। तो ना रवि ने कहा था भैया मुझे तो नहीं पता, मैंने तो नहीं देखी म्यूज़िक मास्टर जी की चप्पल, ठीक है। तो फिर यहाँ तक की कहानी हमने पढ़ी थी। अब आप ना मुझे बताओगे कि हमने जो है अब हमें क्या करना चाहिए, क्या करना होगा, ये सब जो है आप मुझे बताओगे। बताओगे? बोलो हाँ। ठीक है मैडम जी, बिल्कुल बताएंगे। अब क्या होता है, क्विज ले लेते हैं एक। <laughs> तो जो हम क्विज की बात करेंगे, क्योंकि यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई थी, मैं आपको लास्ट लाइन पढ़ के बता देती हूँ ताकि सारे बच्चों को क्लियर हो जाए, सारे बच्चों को फटाफट से लास्ट लाइन, एक लाइन पढ़ रही हूँ बस मैं, एक लाइन, एक लाइन, ज़्यादा देरी नहीं है क्विज के लिए, कमर कस लो फटाफट से। He raised his eyes and looked fearfully at the road gleaming in the afternoon heat. अच्छा, हमने ना ये लास्ट क्लास में हम पढ़ चुके थे कि भाई उसने ना अपनी आंखें उठाई और रोड की तरफ वो देख रहा है, यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं। फिर उसके बाद इधर क्या होता था कहानी में, प्यारे बच्चों एक सेकंड आ रहे हैं हम। उसके बाद ये होता था कि भाई उसको चप्पल चाहिए, फिर उसके बाद जो है उसको एक चप्पल मिल जाती है, फिर वो चप्पल दे देते हैं। फिर जो है यहाँ पे रवि जो है चप्पल उनको पकड़ा देता है, चप्पलों को घूरता है बेगर और फटाफट से तेज़ी से भाग जाता है। यहाँ तक हमने पढ़ा था। फिर म्यूज़िक मास्टर जी आ जाते हैं, वो कहते हैं कि भैया मुझे चप्पल नहीं मिल रही है। फिर उसके बाद लल्ली को बुलाते हैं, वो, वो लल्ली से पूछते हैं, क्योंकि वो उसे वायलेंस सिखाते हैं ना, वो पूछते हैं भाई तुमने मेरी चप्पल देखी। ये सब लोग जो हैं सारे बच्चे शांति से तमाशा देख रहे हैं, भैया मुझे तो इन सबको डाउट है रहा है, हमने ना वही चप्पल दे दी है इनको म्यूज़िक मास्टर जी को, ठीक है। यहाँ पे म्यूज़िक मास्टर जी कहते हैं ब्रांड न्यू थी वो चप्पल, मैंने अपनी 2 महीने की फ़ीस से ली थी, एक पूरे महीने की फ़ीस से ये चप्पल ली थी, तो भैया आपको रिटर्न करनी पड़ेगी। अब क्या होता है कि आगे की स्टोरी पढ़ेंगे कि भैया उसके बाद क्या होता है। इस यहाँ तक की बातें जिन जिन को क्लियर हो गई है उनसे जो है क्विज का आंसर फटाफट से फटाफट से चुटकियों में हो जाएगा सॉल्व, ठीक है। मैं जो है शुरू कर रही हूँ अपना पहला सवाल जो कि आएगा आपकी स्क्रीन पर, ध्यान से देखिएगा बच्चों।
चलो ध्यान से देखो, ये कह रहा है give the meaning of blistered. हमें जो है ब्लिस्टर्ड का मतलब बताना है। ब्लिस्टर्ड देखो, ध्यान से देखो स्क्रीन पे, ब्लिस्टर्ड कहाँ आया था? ब्लिस्टर्ड कहाँ आया था? यहाँ पे आया है ब्लिस्टर्ड। चलो पीछे चलो, पीछे के पेज पे ब्लिस्टर्ड यहाँ आया है कि भाई my feet are already blistered. क्या आएगा इसका मतलब बताओ फटाफट से। शोन, डिम्ड, वुंडेड, स्टैड, क्या होगा बताओ, मुझे नहीं पता। चलते हैं अपने दूसरे सवाल पे यारों। Mridu didn't have much time to wonder about. Mridu के पास ज़्यादा समय नहीं था चिंता करने का। किसके लिए, किसके बारे में चिंता करने का मृदु के पास टाइम नहीं था? बताओ फटाफट से, बताओ फटाफट से बता दो यार। ओवरकोट के बारे में, स्लिपर्स के बारे में, बुक्स के बारे में, और इनमें से किसी के भी बारे में नहीं। तो देखो बेटा बताओ, मुझे नहीं पता, बताओ बताओ। ना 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 ना। चलो भाई हम ना इसी क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, ठीक है। इसका आंसर सबसे पहले देंगे, ठीक है, इसका आंसर सबसे पहले सॉल्व कर लेंगे हम लोग। तो बेटा जी मैं आपको बता देती हूँ कि मृदु जो है स्टोरी में आती है सबसे पहले जब वो रवि और मीना के घर पे एंटर करती है और उन्हें जो है अपनी चप्पल बाहर निकालनी होती है मृदु, लेकिन रवि और मीना खींच लेते हैं। वो इतने एक्साइटेड होते हैं कि हमारी बहन आई है, हमारी कज़न आई है, अंदर आओ अंदर आओ, हमें कुछ दिखाना है। उन्हें दिखाना था किटन को, प्यारी सी छोटू सी जो किटन थी उसको दिखाना था। लेकिन मृदु जो है वो बोलती है रुको ज़रा यार, सब्र करो, मुझे जो है अपनी चप्पल उतारनी है, घर के बाहर अपनी स्लिपर्स को उतारना है। तो मृदु जो है अपनी स्लिपर बाहर उतारने के लिए जाती है और साथ में वो एक डस्टी चप्पल देखती है जिसमें फिंगर्स के मार्क्स पड़े हुए हैं, पुरानी सी ओल्ड लेडी या ओल्ड मैन की चप्पल दिख रही है, वो किसी बूढ़े इंसान की, ठीक है। तो यानी कि मृदु जो है उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, फिर इतने में ना रवि और मीना खींच लेते हैं, ज़्यादा नहीं देख पाती, इतना इतनी सी ग्लिम्स देख पाती, इतनी सी झलक देख पाती है वो चप्पल की। इसका मतलब ये हुआ कि मृदु के पास ज़्यादा समय नहीं था चप्पलों पर ध्यान देने का। मैंने ये क्वेश्चन पहले इसीलिए करवाया है आपको बेटा जी कि भैया ये जो है कहानी की शुरुआत थी हमारी, ठीक है। मृदु के पास ज़्यादा समय नहीं था कि वो चप्पलों पे ध्यान दे सके, तो बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ओवरकोट मृदु ने नहीं पहना था, बुक्स उसके पास नहीं थी और नन ऑफ दीज तो आएगा ही नहीं। बी हो जाएगा बेटा जी करेक्ट आंसर। नोट डाउन कर लो फटाफट से अपने अपने कॉपी बुक्स पर। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलो भाई चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ब्लिस्टर्ड। इसकी मैंने आपको अभी अभी हिंट दी थी, जस्ट अभी अभी हिंट दी थी कि भाई ब्लिस्टर्ड का मतलब यहाँ पे दिया हुआ है, क्या कहना चाह रहा है। इसने कहा है my feet are already blistered. वो जो भिखारी, वो जो बेगर आता है ना, वो कहता है मेरे जो पैर हैं ऑलरेडी जख्मी हैं, उन पे छाले पड़े हुए हैं। तो क्या मैं इसका अर्थ यहाँ से शोन समझूंगी? शोन मतलब होता है चमकना, ये जो है पास्ट टेंस है, अ, चमकने की, ठीक है, शाइन शोन, ठीक है। तो शाइन मतलब हो जाएगा चमकना, शोन भी चमकना है। गलत जवाब भाई, उसके पैर कहाँ से चमक रहे हैं, चप्पल पहनने के लिए उसके पास हालत नहीं है अभी।
डिम्ड यानी कि डल हो जाना। अब भाई देखो पैर गोरे हों काले हों डल हो शाइन मार रहे हो, हमें क्या फर्क पड़ता है उससे। ब्लिस्टर्ड का मतलब ये थोड़ी हो जाएगा कि भाई उसके पैर डल हो चुके हैं, गलत जवाब होगा ये। सी है वुंडेड यानी कि ज़ख्मी है, छाले पड़े हुए हैं, पिंक जो है उस पर ब्लिस्टर्स पड़ जाते हैं, यानी कि सी हो जाएगा प्यारे प्यारे बच्चों हमारा करेक्ट जवाब। और ये जो है ना अर्थ जिन जिन बच्चों ने निकाला है ऐसे ब्लिस्टर से कंपेयर करके वो बिल्कुल सही निकाला है, तो शाबाशी देना चाहूँगी मैं आप लोगों को। स्टेयर्ड यानी कि घूर रहे हैं, भाई यहाँ कह रहे हैं कि जो उसके पैर है वो घूर रहे हैं किसी को, मतलब कोई सेंस नहीं बना है, गलत जवाब है। सी नोट डाउन कर लो फटाफट से, सही जवाब है। चलें आगे। मैं बहुत खुश हूँ यार, मैं बहुत खुश हूँ प्यारे बच्चों कि भाई हमारा जो है चैप्टर फटाफट से ख़त्म होने को आ रहा है, क्योंकि हमने इतनी सारी बातें कर ली अभी तक, मतलब मुझे खुद ही नहीं पता था हम इतनी आगे पहुँच चुके हैं कि हमने जो है चप्पल जब भिखारी को दे दी है और आके जब म्यूज़िक मास्टर जी इंक्वायर कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं अपनी चप्पल, वहाँ तक बात कर चुके हैं। अब देख लेते हैं क्या होता है कहानी में, क्या ट्विस्ट आता है। क्या ये बच्चे मिलकर रुक्मणी को बताएंगे कि इन्होंने जो है चप्पल दे दी है या नहीं बताएंगे, देख लेते हैं, अभी जान लेते हैं हम ये बात कुछ ही क्षणों में। ठीक है, स्टार्ट करने जा रही हूँ, तो जो है बुक्स निकाल लो अपनी या इसमें से देख लो, हाईलाइट करूँगी, ध्यान देना है सबने शांति से बैठ के। ठीक है, चलो आ जाओ फटाफट से शुरू करते हैं। Soon Lalli went in to tell her mother. Rukumani appeared looking harassed with Pati following her. ये हमने पढ़ा था लास्ट टाइम भी कि भैया जल्दी से तभी क्या होता है, लल्ली जो है अपनी मम्मा को बताने के लिए जाती है, अपनी मदर को, रुकुमनी तभी वहाँ पे आ जाती है, उन्हें जो है बड़ी ही शर्मिंदगी महसूस होने लग जाती है, हरास्ड फील होता है उन्हें, ठीक है, और पाती उनके पीछे पीछे आ रही होती है। Where could they be? It's really quite upsetting to think someone might have stolen them. अब वो कहती है भाई कहाँ जा सकती है चप्पल, आखिर गई कहाँ, जा कहाँ सकती है, क्योंकि उन्हें इतनी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। म्यूजिक मास्टर जी उनके घर आए, अब उनके पास जाने के लिए चप्पल ही नहीं है, उनकी चप्पल ही नहीं मिल रही है, तो वो कहते हैं भाई कहाँ जा सकती है चप्पल। ये बहुत शर्मिंदगी, बहुत उदासी वाली बात है कि ऐसा हम सोचें कोई हमारे घर आया और कोई, अगर हम ऐसा सोचें हमारे घर कोई आया और वो चप्पल चुरा के ले गया, मतलब ये तो बहुत उदास वाली बात हो जाएगी, हम तो इमेजिन भी नहीं कर सकते ऐसी बात। So many vendors come to the door, worried Pati. तो ये ना हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, मैंने थोड़ा सा और रिपीट करके बता दिया ताकि आप उसको फॉलो कर सको। वो कह रही है कि भाई काफ़ी सारे काम वाले आते हैं, काफ़ी सारे वेंडर्स आते हैं हमारे दरवाजे तक, तो जो पाती है उनको चिंता होने लग गई यार। Rukumani caught sight of Ravi, Mridu and Meena sitting under the tree. Have you children? She began, and then seeing they were Curiously quiet, went on more slowly, slowly, seen anyone lurking around the veranda. अच्छा, ये हमने पढ़ा था, ठीक है। इसमें कहा कि भाई जो है रुक्मणी को थोड़ा डाउट होने लग जाता है, फिर वो कहती है एक सेकेंड एक सेकेंड, क्या तुमने तो नहीं, फिर वो धीरे धीरे हो जाती है, अपनी वॉइस को धीरे कर लेती है और वो सबको देखती है कि भाई ये जो है वरांडा में घूम रहे हैं। A sharp V shaped line had formed between her eyebrows, मतलब ऐसे घूर रही होते हैं, क्या तुमने तो नहीं, ऐसे करके उनके भाव आते हैं, प्रकट होते हैं, व्यक्त होते हैं। Another straight tighter one appeared in one place of her usually soft pleasant mouth. दूसरा जो है अब उनका अपीयरेंस बताया गया, बेसिकली ना वो टाइट मूड हो जाता है उनका बहुत, ठीक है भाई आज तो इनकी खैर नहीं है ऐसा वाला। Rukmini was angry, thought Mridu with a shiver. Mridu को बिल्कुल ऐसे कांपने लग गई वो, वो ये सोच रही थी कि भाई ये जो रुक्मणी है ये तो भाई आज बौखला जाएंगी, ये भड़क जाएंगी, मतलब आज बहुत बुरा हाल होने वाला है, बच्चों की वाट लगने वाली है। She wouldn't be so upset if she knew about the poor beggar <laughs> with sores on his feet, she tried to tell herself. यहाँ तक हमने बात करी थी, मृदु ना मन में ही सोच रही होती है कि भाई वो जो है अगर उन्होंने भिखारी की दशा देखी होती, उसकी परिस्थिति देखी होती, वो ना इतना बुरा फील नहीं करती, मतलब इतनी गुस्सा नहीं होती अभी वो कि भाई कोई भी हमारी जगह होता वो दे ही देता। अगर हमें नहीं पता होता कि वो मास्टर जी की चप्पल है, म्यूज़िक मास्टर जी की, हम दे देते, हमारी ये जो रुक्मणी है वो भी दे देती, ठीक है, ऐसा वो कहती है। Taking a deep breath, she cried, Rukmani, there was, there was a beggar here. Poor thing, he had such boils on his feet. ये भी हमने पढ़ा था। वो बोलते हैं ऐसे सांस छोड़ती है, हम्म। तो बात ये है कि भाई रुक्मणी, अ, रुक्मणी जी कि भाई यहाँ पे एक भिखारी था और मतलब इतनी बुरी हालत थी, ऐसे पुअर थिंग, हम जब किसी पे पिटी फील करते हैं ना, मतलब किसी के लिए सॉरी फील करते हैं, बुरा फील करते हैं, तो हम बोलते हैं पुअर थिंग, ठीक है, गरीब इंसान जो है उसके पैरों में कैसे छाले पड़े हुए थे, ठीक है। So said Rukmini grimly, turning to Ravi, you gave the music master's chappals to that old beggar who turns up here. बोलती है तो मतलब तुम्हारा ये मतलब है कि तुम म्यूजिक मास्टर की चप्पल दे दोगे उसको, भिखारी को जो यहाँ पे अभी अभी आया था, मतलब तुम्हारा मतलब क्या है यार। चिल्ड्रन these days grown पाती, उनको इतना गुस्सा आता है, वो बोलती है ब-, आजकल के बच्चे भी ना <laughs> ऐसे वो चिल्लाती है। Amma, didn't you tell me about Karna who gave away everything he had, even his gold earrings, he was so kind and generous. यहाँ पे वो बच्चे बोलते हैं ऐसे, कोई एक बोलता है आके कि अम्मा क्या आपने हमें ये नहीं बताया था कर्ण के बारे में कि उन्होंने अपना सब कुछ दे दिया था, यहाँ तक कि अपने सोने के इयररिंग्स भी दे दिए थे, कान में जो पहनने वाले झुमके होते हैं वो भी दे दिए थे। क्या वो काइंड नहीं थे, क्या वो जेनरस नहीं थे, क्या वो भले इंसान नहीं थे अगर उन्होंने ऐसा किया था तो? तो क्या हुआ अगर हम बच्चों ने भी ऐसे दया दिखा के दे दिया तो?
ये बात चल रही है। Silly, snapped Rukumani. Karna didn't give away other people's things, he only give away, he only gave away his own. उन्होंने कहा भाई बेवकूफ़ बच्चों, बुद्धू बच्चों, कर्णा ने दूसरों का सामान नहीं दिया था उठा के, ठीक है, अपना सामान त्यागा था उन्होंने, दूसरों का उठा के नहीं दे दिया था। वो म्यूजिक मास्टर के चप्पल थी। ऐसे कैसे कर सकते हो यार बच्चों तुम लोग भी ना, ऐसे बात चल रही है इनकी, ठीक है। आगे देखते हैं क्या होता है। But my chappals wouldn't have fitted the beggar's feet. Ravi rushed brashly on. अब जो है रवि को गुस्सा आ जाता है, इनके बीच में ना हीटेड आर्गुमेंट चल रही है। रवि ने बोला था भाई आपने ही, मतलब उसको ना दिक्कत है बड़ों के डबल स्टैंडर्ड्स, ये जो इनके दोगली बातें हैं उनसे दिक्कत है। एक तो, एक तरफ तो बड़े बोलते हैं, उसकी ये दिक्कत थी ना, प्रॉब्लम थी, एक तरफ तो बड़े बोलते हैं हमें जानवरों के साथ काइंड रहना चाहिए, जानवरों की बात चल रही थी, ठीक है, जानवरों की बात चल रही थी, we should be kind to all the animals, ठीक है, काइंड टू एवरीबडी। पर जब हम होने लगते हैं, जब हम अपने आसपास के जानवरों को फीड करने लगते हैं तो उन्हें वो गुस्सा आ जाता है बड़ी जल्दी, ठीक है। फिर एक उन्होंने ये बात करी थी यार सबके साथ अच्छे से रहना चाहिए, अच्छे से व्यवहार करना चाहिए, काइंड होना चाहिए, जेनरस होना चाहिए, भला इंसान, अच्छा इंसान बनना चाहिए। अब जब हम बनने जाते हैं तो भी इनको दिक्कत है। अब इन्होंने फिर से डांट मार दी, मतलब क्या चाहते हैं क्या है ये बड़े लोग हमसे, ऐसे उन्हें दिक्कत हो जाती है। रवि जो है वो कहता है आप ही ने ये कहा था, आप ही ने वो कहा था, आपने कहा था कर्णा ने अपने सब कुछ त्याग दिया था, अपने सोने की बालियां भी दे दी थी, ठीक है, तो क्या हुआ हमने चप्पल दे दी। तो फिर रुक्मणी इस पे बोलती है कि बेवकूफ़ बच्चों, शैतान बच्चों, उन्होंने दूसरों का सामान नहीं दिया था उठा के, उन्होंने अपना दिया था। क्या इतनी सी बात तुम्हारे भेजे में, तुम्हारे दिमाग में नहीं घुसती है, नहीं आता है क्या तुम्हें समझ में, ऐसे बात चल रही है। फिर उसके बाद उसने बोला, रवि ने आगे वो बोलता है बट मेरी चप्पल, दिक्कत ये है, प्रॉब्लम ये है कि मेरी जो चप्पल का साइज़ है बेगर को नहीं आता, इसलिए मुझे देनी पड़ी। रवि रश ब्रैशली ऑन, यानी कि वो गुस्से से वो बोलता गया, बोलता गया, बोले जा रहा है, ठीक है। And Amma if they did fit would you really not have minded. तो फिर वो बोलते हैं अम्मा आप मुझे ये बताओ अगर वो फिट हो जाती तो तब क्या आपको बुरा नहीं लगता, तब क्या आपको अच्छा लगता कि मैंने अपनी चप्पल दे दी है। चलो ठीक है, मैंने मान लिया आपने म्यूज़िक मास्टर की चप्पल देने से इतना गुस्सा किया, आपको जो है ये बात पसंद में नहीं आई है, मैंने आपकी बात मान ली, पर अगर मेरी चप्पल फिट नहीं हो रही थी और अगर वो हो जाती तो तब भी क्या आप ऐसे ही अपने तेज का प्रकोप दिखाते, अपने गुस्से का प्रकोप दिखाते, या फिर नहीं गुस्सा होते? बस मुझे आपका ओपिनियन जानना है, मैं समझ जाऊंगा आप जो है काइंडनेस की बातें सच्ची करते हो या झूठी करते हो। वो जो है टेस्ट लेने लग गया अपनी रुक्मणी का, ठीक है।
अपनी अम्मा का। Ravi said Rukumani very angry now, go inside this minute. अब जो है उनको इसके बारे में कोई बहस नहीं करनी थी, रुकुमनी को कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करती थी। वो चिल्ला के बोलते हैं रवि फटाफट से अंदर जाओ, एक मिनट में अंदर पहुंचो, मुझे कोई बकवास कोई बहस नहीं करनी अब इसके बाद, ठीक है। वो डांट देती हैं। अब क्या होता है, She hurried indoors and brought out Gopu Mama's hardly worn new chappals. अब जो रुक्मणी क्या करती हैं, अंदर जाती हैं वो और लेकर आती है गोपू मामा की, मतलब जो उन्होंने बहुत कम पहनी है, हार्डली वोन यानी कि एक आध बार कभी पहनी होगी, बहुत रेयरली वोन, ठीक है, बहुत कम पहनने वाली गोपू मामा की चप्पल दे देते हैं, वो न्यू चप्पल हैं, ठीक है, वो जो है वो लेकर आती हैं। These should fit you, sir. Please put these on. I am so sorry. वो बोलती है रुकुमनी प्लीज़ आप ये पहन लीजिए, आपको ये फिट हो जाएंगी और मेरा बहुत बहुत तहे दिल से सॉरी है आपको, ठीक है, मैं सॉरी फील कर रही हूँ। My son has been very naughty. The music master's eyes lit up. अब वो कहते हैं कि भाई मेरा जो बच्चा है ना, मेरा जो बच्चा है बहुत शैतान है, बहुत शैतान किस्म का है। म्यूज़िक मास्टर्स जो है यही सोच के उनकी जो आंखें हैं वो चमक जाती हैं, ठीक है, उनकी जो आईज़ है उनकी आईज़ में शाइन आ जाती है, लिट अप यानी कि चमक जाती है। He put them on trying not to look too happy, मतलब वो न्यू चप्पल लेके इतने खुश हो जाते हैं म्यूज़िक मास्टर, फटाफट से पहन लेते हैं और वो ट्राई करते हैं कि भाई मैं इतना खुश होके ना दिखाऊं, एक तो इन बच्चों ने मेरी चप्पल किसी और को दे दी है, <coughs> एक्सक्यूज मी, एक तो इन बच्चों ने मेरी चप्पल किसी और को दे दी है, ऊपर से अब ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं इनको खुश होकर दिखाऊं, अरे वाह ओ तेरी की न्यू चप्पल, नहीं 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 मैं खुश नहीं होऊंगा, I just मैं एक्ट करूंगा कि भाई ठीक है चलो इनको ये करना बनता था, ठीक है, वो ऐसे एक्टिंग करता है। अब देखो क्या होता है स्टोरी में। Well I suppose these will to do, वो बोलता है वैसे मुझे लग रहा है कि ये चल जाएंगे, इनका काम जो है वो चल जाएगा, ऐसा वो ऐसे दिखाते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि these days children have no respect for elders, what to do. अब वो कहते हैं <laughs> म्यूज़िक मास्टर जी कहते हैं यहाँ पे कि यहाँ आजकल के बच्चों में ना कोई रिस्पेक्ट रह नहीं गई है, बड़ों के साथ बदतमीज़ी से बात करना, बड़ों के साथ आर्ग्यूमेंट करना, बड़ों की बातें नहीं मानना, उनकी बातों को काटना, डिसओबे करना, ये जो है बच्चों में कूट कूट के भरा हुआ है, जो हमारी आजकल की जनरेशन है, आजकल के बच्चे हैं उनमें, ठीक है, ये उनकी कंप्लेन है जो वो जाहिर करते हैं, ठीक है बेटा जी। अब क्या होता है, a Hanuman incarnate, only Rama can save such a naughty fellow. Rukumani's eyes flashed.
<laughs> मतलब ये जो है रुक्मणी कह रही है बेसिकली आजकल के बच्चों में कोई शर्म लिहाज नहीं रह गया है यार, जैसे आप अपनी मदर को, अपनी ग्रैंड मदर को परेशान करते हो तो वो ऐसे ही कंप्लेन करती हैं। फिर उन्होंने बोला कोई हनुमान का इनकारनेट यानी कि आना चाहिए, उनके रूप में कोई भगवान आना चाहिए, उनके रूप में कोई जन्म लेने वाला होना चाहिए। फिर उन्होंने बोला सिर्फ राम, सिर्फ राम ही थे इतने ओबीडियंट बच्चे, इतने ओबीडियंट सन, सिर्फ राम ही ऐसे बच्चों को, ऐसे शैतान बच्चों को बचाए, ठीक है, ये उनकी बातें चल रही है। रुक्मणीज आईज फ्लैश, मतलब उन्होंने जो है आंखों को ऐसे करते हुए बोला, बहुत गुस्सा आ रहा था उन्हें। She didn't seem to like Ravi being called a monkey, even a holy monkey. She stood stiff and straight by the front door. अब क्या होता है, रुक्मणी की जो आंखें हैं वो थोड़ी सी ऐसे इधर उधर देखती हैं चमकाते हुए। अब क्या होता है, अब वो उन्हें ना पसंद नहीं आया। <laughs> अब क्या है, मतलब उन्होंने बोल दिया कि हनुमान का ही कोई वो होना चाहिए था, इनकारनेट होना चाहिए था, मतलब उनके रूप में कोई जन्म दे, लेने वाला ऐसा होना चाहिए था। तो फिर, फिर उसके बाद उनको रियलाइज़ होता है कि भाई मैंने रवि को बंदर से कंपेयर कर दिया है, ठीक है, आ, भले ही वो होली मंकी हो, भले ही वो साफ, आ, पंडित मंकी हो, फिर भी मैंने उन्हें कंपेयर कर दिया है। She stood stiff and straight by the front door, वो ना फिर भी ऐसे सीधी खड़ी हुई होती हैं और डोर, दरवाजे के पास खड़ी रहती है, कुछ नहीं बोलती हैं वो। It was clear she wanted him to leave quickly. वो बहुत क्लियर था कि वो जो है रुक्मणी चाहती थी अब वो फटाफट से चले जाएं और इनको रुक्मणी को और शर्मिंदगी महसूस ना हो, ठीक है, फटाफट से यार जाओ सर आप, वो ऐसा मन में सोच रही थी, ठीक है, इसलिए वो दरवाजे के पास खड़ी रही कि भाई चलिए अब जाइए, ये इसी का इंतज़ार है। When he had clattered off in his new chappals, she said, Mridu, come in and have some tiffin. जब उन्होंने क्या किया, क्लैटर्ड ऑफ का मतलब होता है गॉन ऑफ नॉइजिली, आवाज़ निकाल निकाल के, मतलब ऐसे चप्पलों को ड्रैग करके घसीट घसीट के चलने को कहते हैं क्लैटर्ड ऑफ। तो वो जो है जाते हैं ऐसे ऐसे, देखो मैं अब आपको आवाज़ निकालती हूँ, ऐसे ऐसे चप्पलों को घिसते हुए जाते हैं, ठीक है। तो वो क्लैटर ऑफ करते हैं अपनी न्यू चप्पल, बड़े खुश हैं आज तो मास्टर जी, जो म्यूज़िक मास्टर है, बड़े खुश हैं न्यू चप्पल लेके, उसको घसीट घसीट के जाते हैं ताकि दुनिया को पता चले यार न्यू चप्पल है। फिर वो कहती हैं कि मृदु अंदर आओ और खाना खाओ, टिफ़िन खाओ, लंच खाओ, ठीक है, अपना खाना खाओ। अब क्या होता है, honestly how do you children think of such things. और रुक्मणी जो है वो हैरान हो जाती है, वो बोलती है सच सच बता दो एक बात मुझे, तुम लोग ये जो खुराफाती बच्चे हो ऐसी बातें कैसे सोच लेते हो, इतनी बड़ी बड़ी बड़ों वाली बातें कैसे आई तुम लोगों के दिमाग में। Thank God यार गोपू मामा, मतलब वो टॉन्ट मार रही है ये, ये, वो इनडायरेक्टली कि भैया ऐसी महान महान खुराफाती आइडियाज़ कहाँ से ले आते हो यार, सब मिलके ना प्लीज़ मत मिला करो, एकजुट मत हुआ करो, ये जो खाली दिमाग है ना तुम बच्चों का, ये शैतान का घर बन जाता है, ऐसा वो कहना चाह रही हैं। फिर क्या होता है, वो कहती हैं Thank God your Gopu mama doesn't wear his chappals to work. उन्होंने बोला ये तो भगवान का लाख लाख शुक्र है कि आपके जो गोपू मामा है, तुम्हारे जो गोपू मामा है, वो इन चप्पलों को काम दफ्तर जाते टाइम नहीं पहनते हैं जब वो काम पे जाते हैं तो। As she walked towards his As she walked towards the kitchen with Mridu and Meena, she suddenly began to laugh. तो ना उन्होंने थोड़ी सी डांट लगा दी। अब क्या होता है, पेरेंट्स को भी हंसी आ जाती है कि भैया जो भी बच्चे काम कर रहे थे, चलो उन्होंने थोड़ी शैतानी करी, आखिर है तो दिल के अच्छे ना, है तो बच्चे मन के सच्चे ना। तो फिर ना वो जाती हैं, जैसे ही वो किचन में जाती है मीना और मृदु की तरफ, तो ना सडनली एकदम से ना उन्हें क्या होता है, वो हंसने लग जाती हैं, ठीक है। But he's always in such a hurry to throw off his shoes and socks and get into his chappals as soon as he comes home. ठीक है, बट फिर उनके दिमाग में ख्याल आता है कि जो उनके गोपू मामा हैं वो हमेशा इतनी जल्दी में रहते हैं, फटाफट से अपने शूज़ को थ्रो करते हैं, अपनी सॉक्स इधर फेंक देते हैं, शूज़ इधर फेंक जा फेंक देते हैं और आते ही सबसे पहले अपने चप्पल पे टूट पड़ते हैं कि भैया चप्पल गए, क्योंकि यार चप्पल तो ना हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा नेसेसरी पार्ट होता है। आप चप्पलों के बिना अपनी लाइफ को कैसे इमेजिन कर सकते हो बताओ? नंगे पाँव कौन कैसे दुनिया घूम सकते हो? फुटवेयर्स, हमारी जो चप्पलें हैं बहुत ज़रूरी, बहुत कीमती है लाइफ में, भले ही हमें वो दिखाई दे या ना दे, ठीक है, भले ही हम ढंग से उन्हें इम्पोर्टेंस दे या ना दे, पर मानो या ना मानो चप्पलें जो हैं बहुत ज़रूरी हैं। उसके बिना जो ये जो रास्ते हैं, ये जो दुनिया कांटे लगते हैं बेटा, प्यारे बच्चों, ठीक है। तो वो कहते हैं कि भाई आपके जब गोपू मामा, तुम्हारे गोपू मामा आते हैं, वो हमेशा इतनी जल्दबाजी में रहते हैं, आते ही शूज़ इधर फेंका, सॉक्स इधर फेंके और टूट पड़ते हैं अपनी चप्पलों पे, ठीक है, जैसे वो घर आते हैं काम से। What's your mama going to say this evening when I tell him I gave his chappals to the music master? अब मुझे डर तो इस बात का है कि शाम को जब वो आएंगे तो मैं क्या कहूँगी कि मैंने जो है तुम्हारी चप्पल म्यूज़िक मास्टर को दे दी है, क्यों दे दी है, अब ये पूरी कहानी उन्हें भी बतलानी पड़ेगी। तो देखो, क्या आपको ये पूरी कहानी फिर से जाननी है? अरे नहीं नहीं मैम, माफ़ करो यार, माफ़ करो, हम जो है गोपू मामा नहीं है, हमें मत सुना देना ये कहानी फिर से, हम जो है बहुत बारी पढ़ चुके हैं, ऐसे ऐसे अत्याचार मत करो हमारे साथ। तो बेटा जी आज जो है ना हमारा अ गिफ्ट ऑफ चप्पल्स ख़त्म हो गया है, ठीक है, थोड़ी सी दुखी हूँ, थोड़ी सी खुश हूँ, लेकिन क्वेश्चन आंसर्स तो बाकी है ना मेरे दोस्त। तो क्वेश्चन आंसर्स हम करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, लेकिन उससे पहले देखो ये जो है वसंत सूर्य, इन्होंने लिखी है ये कहानी। From Mridu in Madras, Gorukcha turns up. हम क्या होता है यहाँ पे ये कहानी के शुरुआत बोली है कि भाई कर्टन जो है दोबारा से खुलेगा तो क्या बात चलेगी। आप इनके राइटर का नाम देख लो भाई, इन्होंने लिखी है ये कहानी।
बड़ी प्यारी कहानी थी। एक बार फिर से छोटा सा रिवीजन ले लें, क्योंकि अब क्विज आएगी इसके बाद। इसके बाद कोई बहाना नहीं चलेगा कि मैडम जी ये समझ नहीं आया, वो समझ नहीं आया, क्योंकि चैप्टर जो है हम कर चुके हैं ख़त्म। क्वेश्चन आंसर्स में आप ही की बारी आएगी, आप लोग मुझे आंसर दोगे यार, तो मैं जो हूँ मैं जो हूँ सिर्फ आपको लिख के दिखाऊंगी जो बातें आप कहोगे उसको, ठीक है। मैं ये देखूंगी आपको चैप्टर कितना समझ आया, कितना पढ़ते हो घर पे जाके, कितना नहीं पढ़ते हो। एक रिवीजन ले लो, एक ले लो, मेरी मानो तो भैया एक रिवीजन हम आपको करवा देते हैं झट से पट से, कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। चलो मैं ये बता देती हूँ अभी हमने आज क्या क्या पढ़ा है, ठीक है। यहाँ से बता देती है मैम फटाफट से। तो आज ना हमने ये पढ़ा था, कहाँ तक हमारी बात हो गई थी रिवीजन में। ये जो बच्चे हैं ये दे देते हैं भिखारी को, बेगर को म्यूज़िक मास्टर की चप्पल। म्यूज़िक मास्टर आते हैं अपनी चप्पलों को ढूंढने बाहर निकलते हैं, वो ढूंढ रहे हैं भाई चप्पल नहीं मिल रही। वो पूछते हैं लल्ली से, ही आज लल्ली, लल्ली क्योंकि वो लल्ली के म्यूज़िक मास्टर हैं, कहाँ रखी है कहाँ रखी है, सब ढूंढ रहे हैं। रुकुमनी आ जाती हैं पिक्चर में, वो भी हैरान हो जाते हैं, उनको जो है शर्मिंदगी महसूस होती है कि भाई हमारे घर में आए हैं मेहमान आए हैं और उन्हें अपनी चप्पल नहीं मिल रही, ज़मीन खा गई, आसमान निकल गया, कहाँ जा सकती है चप्पल। बड़े चिंतित हैं सबके सब। रुकुमनी को हो जाता है डाउट बच्चों पे कि बच्चे होते हैं शैतान, बच्चे मचाते हैं हुड़दंग। सारे बच्चे मिलके वहाँ एकत्रित हो गए हैं, वो पूछ रही हैं ऐसे कि भैया बता दो चप्पलें क्या तुमने, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, क्या तुम में से किसी ने चप्पल छुपाई है, सच सच बताओ। यहाँ पे ना मृदु जो है इतनी प्यारी फूल सी बच्ची है हमारी, इतनी इनोसेंट होती है, क्योंकि ना बेटा अगर गलती करो या जो जो भी करो, डांट पड़ने की चिंता नहीं करनी है, हमें अपने मम्मी पापा को सब बताना है, ठीक है। जो भी हमने किया, जो हमने नहीं किया, वही तो हमें सही गलत बताएंगे ना। भले ही उन्होंने डांट मारी, पर उन्हें जो है रुकुमनी को अंदर से बहुत खुशी हुई है कि जो हमारे बच्चे हैं ना वो मन के सच्चे हैं, ठीक है। तो फिर यहाँ पे मृदु ने सब बतला दिया, सब बता दिया। फिर क्या होता है, रुकुमनी को आ जाता है गुस्सा, बौखला जाती हैं। बच्चों को बिल्कुल शर्म नहीं है, बच्चों को बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं है, डांट लगाती हैं वो। वहाँ पे म्यूज़िक मास्टर जी भी बौखला जाते हैं, उनको भी गुस्सा आ जाता है। म्यूज़िक मास्टर जी मेरी जो है सेविंग से आई थी चप्पल, मैं क्या करूँ अब, मुझे चप्पल चाहिए। रुकुमनी जी अंदर जाती हैं, वो लेकर आती हैं। पहले तो रुकुमनी और रवि की चलती है आर्ग्यूमेंट। वो बोलते हैं भाई करण ने सब कुछ दे दिया था, आपको क्या दिक्कत है। <laughs> यहाँ पे रुकुमनी बोलते हैं उन्होंने अपना सामान दिया था, दूसरों का नहीं। ये चलती है आर्ग्यूमेंट, ठीक है। रुकुमनी अंदर जाती हैं, वो क्या करती हैं, गोपू मामा की चप्पल उठा लाती हैं, गोपू मामा जी की चप्पल। तो गोपू मामा जी की वो कभी कभी पहनने वाली, इतना ज़्यादा नहीं पहनते हैं वो चप्पल, वो वाली चप्पल। अब म्यूज़िक मास्टर जी खुश, उनकी आंखें चमक जाती हैं, आज तो नई चप्पल मिल गई है। वो जो है खुशी ज़्यादा जाहिर ना करते हुए ऐसे घसीटते हुए चले जाते हैं। वो वेट ही कर रहे हैं सब लोग कब जाएंगे, ठीक है, इससे ज़्यादा क्या शर्मिंदा होना। फिर क्या होता है, जैसे ही वो जाते हैं वो बोलते हैं यार तुम्हारे दिमाग में कैसे आइडियाज़ आते हैं। रुकुमनी बच्चों की क्लास लेती है, अंदर से हंसती भी है और अंदर से चिंतित भी होती है साथ ही साथ कि जब गोपू मामा आएंगे झट से, जब वो अपने ये जूते मो, मोजे जब सब उतार देते हैं तो उन्हें जो है अपनी चप्पल दिखाई देती है। क्या बोलूँगी मैं उन्हें कि मैंने तुम्हारी चप्पल म्यूज़िक मास्टर जी को दे दी। आगे की कहानी जो है आप बताओगे मुझे क्या हुआ होगा, ठीक है? मुझे कमेंट सेक्शन में बताना क्या हुआ होगा। मैं जो हूँ इस कहानी को समाप्त करते हुए जा रही हूँ अपनी क्विज़ पे। तैयार रहो, आ जाओ फटाफट से, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, क्विज पे चलते हैं। इसमें ज़ोरों शोरों से सबने भाग लेना है क्योंकि चैप्टर जो है ना हम सबने इतनी बारी सुना है, कितनी बारी सुना है बताना ज़रा। मैम बहुत बारी सुना है, बस आप क्विज दे दो। चलो पहला क्वेश्चन आ जाता है आपकी स्क्रीन पर, ये लो। Give the opposite of huge. बड़े का जो है ऑपोजिट बता दो। ह्यूज मतलब होता है बेटा जायंट, बहुत बहुत बड़ा, ठीक है? इसका ऑपोजिट बता दो फटाफट से, बताओगे? ऑप्शन है आपके स्क्रीन पर, स्मॉल, बिग, शॉर्ट, टाइनी। बताओ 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 बताओ, इसका एग्जैक्ट ऑपोजिट बताना है आपने ह्यूज का। आंसर बता दो। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बताओ चले क्या? चलो बहुत बढ़िया, चलते हैं अपने दूसरे सवाल पे जो कि कहता है हु सेड these words, ये अक्षर किसने कहे थे? These days children have no respect for elders. आजकल के बच्चों में कोई रिस्पेक्ट नहीं रह गई है एल्डर्स के लिए, तो आप मुझे बता दोगे, ठीक है? कोई रिस्पेक्ट नहीं रह गई है बच्चों के लिए, आंसर बताओगे आप मुझे इसका? बताओ बताओ, चलो चलो फिर हम चलते हैं अपने पुराने क्वेश्चन पे। चलें क्या? चलें? चलो भाई, चलो भाई चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। कहते हैं ये कि ना ह्यूज माने कि बहुत बड़ा, ठीक है, जायंट, जायंट का ऑपोजिट देखते हैं क्या होता है। स्मॉल मतलब छोटू सा, अगर आपकी हाइट शॉर्ट है तो हम कह सकते हैं कोई चीज़ छोटी है, हम उसे कहेंगे स्मॉल। लेकिन ये इस वर्ड का बच्चों एग्जैक्ट ऑपोजिट नहीं होगा, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा गलत जवाब, क्योंकि स्मॉल जो है हाइट से रिलेटेड बात करते हैं, ह्यूज में हम हाइट नहीं लाते हैं। कोई चीज़ बहुत बड़ी हो तो उसका ऑपोजिट जो है उसके लिए हम स्मॉल यूज़ नहीं करते हैं। एग्जैक्ट एंटोनिम देखना है हमें, उसे उसका एग्जैक्ट ऑपोजिट वर्ड देखना है, ठीक है। चलो बी ऑप्शन कह रहा है बिग, ये तो इसी के जैसा ही हो गया, गलत जवाब है। शॉर्ट, शॉर्ट अगेन हाइट के लिए यूज करते हैं, नहीं आएगा, ये भी गलत जवाब है। डी आ जाएगा अपना टाइनी, टाइनी छोटू सा, इत्तू सा, प्यारा सा टाइनी हो जाएगा अपना करेक्ट जवाब। ये एकदम ऑपोजिट होता है, ह्यूज का ऑपोजिट होता है टाइनी, डी दे दोगे करेक्ट जवाब। अरे आज तो हमने एक वोकैबुलरी सॉल्व कर दी, एक grammar सॉल्व कर दिया, हमने एक नया अक्षर सीख लिया है और उसका उल्टा उल्टा शब्द भी देख लिया है, ठीक है, अनुप्रायवाची। चलो अब मैं क्या कर रही हूँ, अपने दूसरे क्वेश्चन पे चल रही हूँ। कह रहा है ये आजकल के बच्चों में कोई रिस्पेक्ट नहीं है एल्डर्स के लिए। जब वो घसीटते हुए जाते हैं ना अपनी चप्पल को, म्यूजिक मास्टर जी, तब वो ये बात कहते हैं, ठीक है। फिर उन्होंने हनुमान जी राम से कंपेयर कर लिया था, जो कि रुक्मणी जी जो है सुन रही थी बस कि भैया कर लो इंसल्ट जितनी करनी है, बस अब जाओ यहाँ से, ठीक है। ऐसे चल रहा था यहाँ पे, शर्मिंदगी में बात चल रही थी। ये जो बात है ना कही थी म्यूजिक मास्टर जी ने, हम कह देंगे बी को करेक्ट जवाब। गोपू मामा तो थे ही नहीं घर पे, रवि जो है छोटा बच्चा है वो क्या कहेगा अपने बारे में, रुक्मणी जो है वो शर्मिंदगी महसूस होते हुए बातें सुन रही थी। बी हो जाएगा अपना करेक्ट जवाब। बोलो समझ आया कि नहीं? तो सबको समझ आ गया यार, ये वाला सवाल तो बहुत बढ़िया सी बात है। नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में हम ना इसका क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, तो तैयार रहना, पढ़ के आना, रिवाइज करके आना, फिर क्वेश्चन आंसर कर लेंगे, ठीक है। चलो भाई मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care, stay safe, bye bye.